नारजी की ताजा खुसुर खुसुर को मिस्ट ना होने दें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं पत्रकार सुमन पांडे के साथ भाजपा कारले एकाद्म परिसर में हुई मारपीट के विरोध में समस्त पत्रकार महाधरने पर बैठे हैं पत्रकारों की मांग है कि दोशियों पर कड़ी कारवाही की जाए अपराद करने के बावजूद आज दोशी आजाद घुम रहे हैं वही महाधरने के चौते दिन प्रेस क्लब के सामने हस्ताक्षर अभियान चलाया गया जिसमें चौपाटी संग दिव्यांग जनों ने भी अपने हस्ताक्षर के जरिये पत्रकारों की मांगों को समर्थन दिया इस अभियान में वरिष्ट पत्रकारों से लेकर प्रिंट मीडिया, एलेक्ट्रोनिक और डिजिटल मीडिया के भी सभी पत्रकार मौजूद रहे इस मौके पर प्रेस क्लब के समस्त पताधिकारियों ने पत्रकार एकता को मस्बूत बनाने का संदेश दिया दिव्यांग जनों ने भी इस मोहीम में जुड़ते हुए पत्रकारों का समर्थन किया अज उसका पुर्जोय विरोध करते हैं कि इस प्रेगार की जो समस्या सब्सक्राइब हमारा बहुत सपोर्ट किया गया है पत्रकारों दोरा और आज जब पत्रकारों के साथ यह विभार हो रहा है तो हम उनके खिलाब यहां पर खड़े हो रहा है ताकि उनका हमें साथ सयोग कर सके क्योंकि उन्होंने हम लोगो आर्च से सिर्ष तक पहुचाया है अब जब उनकी बार ही है तो जब उनके साथ हो सकता है इसलिए आज हम सपोर्ट करने आए है ताकि आप लोगो भरपूर सयोग मिल सके हमारे दिव्यांग समण मादिस संग के द्वारा गौरतलापे की पतरकारों ने ये साफ कर दिया है कि जब तक दोशियों पर कड़ी कारवाही नहीं की जाती उनका अनिस्चित कालिन धरना जारी रहेगा अब देखना ये होगा कि इसके बाद बीजेपी की तरफ से दोशियों पर कड़ी कारवाही की जाती है या वो अपने निरणें पर अडिक रहती है खबरची न्यूस के लिए राइपूर से कैमरा परसंट राकेश यादाव के साथ अमित शर्मा की रिपोर्ट